नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 4th November 2021 और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस की important News जो अभी हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। फर्स्ट न्यूज़ जो रहेगी वो है WHO ने हमारा जो होममेड वैक्सीन है कोविड के लिए, that is Covaxin, उसको फाइनली अप्रूवल दे दिया है। जानेंगे इस पूरा डिटेल में इस, इस मुद्दे को। दूसरी तरह एक छोटी न्यूज़ है जो कि एक कंज्यूमर पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि पिछले साल से लगातार जो राइज हो रही है ना फ्यूल प्राइस, राइट, तो उसमें जो एक्साइज ड्यूटी है उसको सेंट्रल गवर्नमेंट ने कट किया है एक लीटर के ऊपर पाँच रुपए के हिसाब से तो पेट्रोल पे, और दूसरी तरफ देखोगे डीजल पे तो दस रुपये पर लीटर के हिसाब से। और फिर इसी कदम को उठाने के बाद में ये तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने उठाया, फिर इसी चीज़ को आगे देखते हुए जो वैल्यू एडेड टैक्स जो अप्लाई किया जाता है स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा, कुछ स्टेट्स ने इसमें भी रिडक्शन किया है। तो ये एक दिवाली पे एक गिफ्ट कह सकते हैं कंज्यूमर्स के लिए कि थोड़ी बहुत रिलीफ मिल सकती है इससे। दूसरी जो न्यूज़ है वो इतनी डिटेल में तो हम डिस्कस नहीं करेंगे, बस यहीं पर एक नज़र डालनी है कि अक्टूबर मंथ में सर्विस सेक्टर है ना वो स्ट्रॉन्ग अपटिक शो करता हुआ दिखाई दिया। That means service sector का रिवाइवल अक्टूबर 2021 में कहीं ना कहीं देखने को मिला। और ये चीज़ रिलीज हुई है किसके बेसिस पे, परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स, ठीक है, उसके बेसिस पे। ओके, बाकी ज़्यादा कुछ इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके अलावा यूएस गवर्नमेंट के द्वारा जो पेगासस स्पाईवेयर बनाने वाली कंपनी है that is NSO, उस कंपनी को ब्लैकलिस्ट कर दिया गया है, क्योंकि उनका ये मानना है कि एनएसओ के द्वारा जो ये जो पेगासस स्पाईवेयर है वो सोवरन्स को दिया जाता है, गवर्नमेंट्स को दिया जाता है या फिर गवर्नमेंट एजेंसीज को दिया जाता है, और उनके द्वारा लोगों के खिलाफ जासूसी की जाती है। जैसा कि हमें पता है कि इंडिया में भी इस मुद्दे को लेकर के अभी जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है एन वी रमन्ना जी, उन्होंने एक एक्सपर्ट कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की है 3 मेंबर्स की, और उसको ये टास्क दिया है कि आप पेगासस स्पाईवेयर के मुद्दे को एक बार इन्वेस्टिगेट करो प्रॉपर, और उसके बाद में अपनी रिपोर्ट सबमिट करो जिससे पता पड़े कि क्या है ये पूरा माजरा, ठीक है। तो ऐसे में देखो यूएसए का जो डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स है उन्होंने इस अपने एक स्टेटमेंट के बेसिस पे एनएसओ को एंट्री लिस्ट में एंट्री दे दी है। एंट्री लिस्ट का मतलब हो गया वहां से ब्लैक लिस्ट, that means बहुत सोच समझ करके एनएसओ को वहां पर अप्रूवल मिलेगा या फिर एक बार बैन ही कर दिया गया है। इसके अलावा रशिया की भी कंपनीज हैं, ठीक है, इसके अलावा सिंगापुर की भी और कंपनीज है जो भी इसी तरीके से इन्वॉल्व, सिंगापुर की तो नहीं, मेनली रशिया की भी बहुत सारी कंपनीज है जिनको इन्वॉल्व कर रखा है इस तरीके से। तो पेगासस स्पाईवेयर पे इस तरीके की एक्टिविटी करना किसी भी सरकार के द्वारा ये कहीं हम देख सकते हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा देखा जा सकता है यहाँ पर कि देखो कोविड धीरे धीरे रिसीड कर रहा है, कोविड की इफेक्ट है वो थोड़ा डाउन हो रही है, तो इसका रिजल्ट ये है कि कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन जो है वो राइज हो रहा है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से इस आर्टिकल को एक बार देख लेंगे। बाकी इधर श्रीनगर से शारजहां के बीच में फ्लाइट जो चलनी थी उसको देखो इंडिया ने अभी शुरू किया, ठीक है, अभी कोविड के बाद में फिर, पर पाकिस्तान ने अपने एयर स्पेस को यूज़ करने से डिनाई कर दिया। वैसे तो इंडिया की तरफ से कोई रिएक्शन नहीं आया, पर ये जो रिक्वायरमेंट थी ये पाकिस्तान ने अलाउ नहीं किया, क्योंकि जैसे हमें पता है कि अगर इंडिया का मैप देखा जाए तो श्रीलंका से अगर, सॉरी श्रीलंका क्यों बोल रहा हूँ मैं, श्रीनगर से अगर देखें तो यहाँ से अगर फ्लाइट जाए तो सीधी सी बात है पाकिस्तान से तो उड़ के जाएगी ऊपर से, तो पाकिस्तान ने मना कर दिया, ठीक है। तो ये है मेन मुद्दा, बाकी ज़्यादा कुछ काम का है नहीं। बाकी एनएसए जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र लेवल की जो मीटिंग है उसमें भी देखो मना कर दिया है। इसके आगे एक छोटी सी न्यूज़ ये है कि उत्तर प्रदेश ने तो पहले ही एक कानून बना दिया था, अब मध्य प्रदेश ने भी जल्दी ही एक कानून बनाने की मंशा बना ली है कि कहीं पर भी कहीं विद्रोह हो रहे हैं, कहीं पर भी कोई प्रोटेस्टर्स तोड़ फोड़ करते हैं जिसकी वजह से पब्लिक प्रॉपर्टी को डैमेज होता है, तो इन प्रोटेस्टर्स को रिकॉग्नाइज करने के बाद में उनसे ही उसका नुकसान का हर्जाना वसूला जाएगा और इसको बोला जाएगा Madhya Pradesh Madhya Pradesh public and private property damage resolution and recovery bill 2021। क्योंकि हमारे यहाँ पर देखो डेमोक्रेसी है और आजकल ये दंगे होना और ये चीज़ें बहुत ज़्यादा होने लग गई है, तो इसकी वजह से जो भी आंदोलनकारी लोग हैं उन लोगों को रिकॉग्नाइज़ किया जाएगा और रिकॉग्निशन के बाद में फिर उनसे उस नुकसान का हर्जाना भरपाई करवाई जाएगी। तो ये चीज़ पहले यूपी कर चुका है, अब एमपी भी ऐसा कानून लाने के लिए रेडी है, ये चीज़ थी। इसके अलावा दिल्ली में देखो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को पुश करने के लिए एक तो 500 से ज़्यादा चार्जिंग पॉइंट्स बनाने की बात की जा रही है। इसके अलावा जो नए व्हीकल्स जो भी लॉन्च होंगे उनमें टारगेट ये है कि 25% तो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स ही वहाँ पर निकले। इसके अलावा अगर देखें एक चीज़ और कि जो डिलीवरी सर्विसेज हैं, फॉर एग्जांपल जोमेटो, ओला, उबर, ये जो हमारे यहाँ पर काम करती है ना जो आप सर्विस प्रोवाइडर्स, तो उनके लिए भी कर दिया कि आप कम से कम 25% जो जितने व्हीकल्स यूज़ करते हो उनमें 25% व्हीकल्स जो हैं वो इलेक्ट्रिक व्हीकल होने चाहिए। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिनकी तरफ से दिल्ली की सरकार पुश कर रही है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ, ठीक है। इसके लिए जो, जो पैसे की रिक्वायरमेंट है वो वहाँ की सरकार कहाँ से फुलफिल करेगी, वो देखो लगभग 100 करोड़ रुपए, ठीक है, 100 करोड़ रुपए जो है वो एनवायरनमेंट कॉम्पनसेशन चार्जेस ECC, ठीक है ना, उससे निकालेगी और उससे पैसा निकाल, मतलब एक चार्जेस लगाए जाएंगे, है ना, एनवायरनमेंट कॉम्पनसेशन चार्जेस, और इससे एक state electric vehicle fund create किया जाएगा और उस पैसे का फिर यहाँ पर ये पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करने में या इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को प्रमोट करने में यूज़ किया जाएगा। इसके आगे एक बार लास्ट में वर्ल्ड पेज पे नज़र डालेंगे। इसके आगे Explained page पे फर्स्ट आर्टिकल तो वही Covaxin वाला ही है, तो एक बार मोटी-मोटी बातें हैं उन पे नज़र डालेंगे। और इसके अलावा इधर देख सकते हो रोड किल और एक्सटिंक्शन रिस्क, इसकी वजह से नॉर्थ इंडिया में हो सकता है लेपर्ड जो है उनकी पॉपुलेशन लगातार डिक्लाइन कर रही है, तो ये थ्रेटनसम है, ठीक है, उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे। इसके अलावा ये वाली न्यूज़ भी देखेंगे, मालनू MOLNUPIRAVIR, ओके, इससे संबंधित। और दूसरा हम देखेंगे तमिलनाडु में जो वन्नियार कम्युनिटी के लिए जो कोटा था रिजर्वेशन को, उसको अभी Tamil Nadu high court, that means हम बोल सकते हैं मद्रास हाई कोर्ट ने रोक दिया है, रोक लगा दी है, जानेंगे इसको। इसके अलावा मेघालय में जो Matrilineal Inheritance को लेकर के जो सिस्टम चल रहा है उसमें चेंजेस लाने से रिलेटेड ये है, इस पर भी नज़र डालेंगे। इसके आगे इकोनॉमी पेज पे हम जो नज़र डालेंगे वो रहेगा one sun one world one grid connect, ये फैसिलिटी जो लाई जा रही है इसके ऊपर अब बात हम पहले कर चुके हैं कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26 राउंड की जो बातचीत हुई है उसमें, तो इसमें की हर्डल्स क्या है, क्या समस्याएं हैं वो जानेंगे। बाकी जो बची हुई न्यूज़ है इन पे एक बार नज़र डालेंगे। तो चलिए Explained page से डिटेल में स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली जो Explained page पे न्यूज़ है that is Covaxin के लिए देखो रोड ओपन कर दी गई है रिकग्निशन को लेकर के। तो ऐसे में WHO की तरफ से ये जो अप्रूवल मिला है इसको हम बोलेंगे इमरजेंसी यूज लाइसेंस EUL, ठीक है। Covaxin प्रोड्यूस किया जा रहा है, इंडिया की ही एक कंपनी है that is Bharat biotech, ठीक है, और साथ में I C M, I C M R, ये दोनों मिलकर के काम कर रही हैं। तो कोविड वैक्सीन के लिए ये अप्रूवल मिलना इंडिया के लिए अपने आप में कोई कम जीत हम इसको कंसिडर नहीं कर सकते। ये जो भारत बायोटेक है ये हैदराबाद बेस्ड एक कंपनी है जो कि पहले भी बहुत सारे वैक्सीन्स डेवलप कर चुकी है। इंडिया में अगर देखें तो दो ऐसी कंपनीज है जो कि वैक्सीन को यहाँ इंडिजीनसली डेवलप कर रही हैं। एक तो हो गई भारत बायोटेक तो है ही, एक दूसरी कंपनी है that is Ahmedabad based Zydus, ठीक है ना। तो ऐसे में ये भारत बायोटेक को जो मिला है ना, आप ये कह सकते हो कि इंडिजीनस वैक्सीन को, इंडिया का जो इंडिजीनस वैक्सीन है यहाँ का हमारा लोकली डेवलप किया हुआ, वो फर्स्ट है जिसको ये अप्रूवल मिला है WHO की तरफ से। और भारत बायोटेक के साथ में कौन काम कर रहा है, ICMR। अब इन दोनों के बीच में जो पार्टनरशिप का जो एग्रीमेंट है उसमें कुछ ऐसा है कि government research organisation that means ICMR का जो रोल है वो ऐसा है कि जो सैंपल्स की रिक्वायरमेंट है वायरस की वो यहाँ पर फुलफिल की गई ICMR के द्वारा, बाकी सारी चीज़ें जो डेवलप करनी है वो भारत बायोटेक ने ही की है। इसके आगे फिर आगे बात करें भारत बायोटेक की, देखो इसको 1996 में स्टैब्लिश कर दिया था। फर्स्ट वैक्सीन जो था वो हेपेटाइटिस बी के लिए था 1999 में। इसके अलावा 2000 में रेबीज़ के लिए वैक्सीन बन गया, 2007 में इन्फ्लुएंजा वैक्सीन बन गया, 2015 में रोटावैक जो कि रोटा वायरस वैक्सीन है और उसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ही लॉन्च किया था, वो भी बनाया। इसके अलावा टाइफाइड वैक्सीन, उसको भी WHO का अप्रूवल मिल चुका है 2018 में, और अब ये Covaxin. तो इस तरीके से जर्नी लंबी है और सक्सेस रेट भी कम नहीं है। इसके अलावा देखें दूसरे वैक्सीन कैंडिडेट्स की बात की जाए, ठीक है, Covaxin तो है ही जो कि भारत बायोटेक ने डेवलप किया है। इसके अलावा तीन और कैंडिडेट्स हैं जो इसी लाइन में हैं, जैसे कि सिंगल डोज इंट्रानेसल वैक्सीन, ये देखो वॉशिंगटन यूनिवर्सिटी के साथ मिलकर के काम किया है, Washington University School of Medicine at Saint Louis, यहाँ पर मिलकर काम किया है भारत बायोटेक ने। दूसरा थॉमस जेफरसन यूनिवर्सिटी के साथ मिलकर के वैक्सीन तैयार किया जा रहा है जिसमें इनएक्टिवेटेड रेबीज के वायरसेस हैं उनको यूज़ किया जाएगा वेक्टर की तरह, उसमें भी भारत बायोटेक का पार्टिसिपेशन है। और भारत बायोटेक का एक और वैक्सीन है that is CoroFlu, ये भी डेवलप किया जा रहा है University of Wisconsin, Wisconsin Medicine and vaccine company Flugen, और साथ में है भारत बायोटेक। तो इस तरीके से तीन वैक्सीन अदर कैंडिडेट्स भी हैं जिन पर अभी काम किया जा रहा है भारत बायोटेक के द्वारा। ठीक है, तो ये कंपनी स्पेसिफिक कुछ इन्फॉर्मेशन थी वो देख ली। आगे चलते हैं। देखो नेक्स्ट जो न्यूज़ है that is road kill and extinction risk. Leopards की अगर बात करें तो नॉर्थ इंडिया में बहुत ज़्यादा इनकी पॉपुलेशन डिक्लाइन कर रही है और इसके पीछे road killing that means man animal conflict, road की रोड एक्सीडेंट होने की वजह से। तो ऐसे में इंडिया में देखो नॉर्दर्न इंडिया में वल्नरेबल कैटेगरी में, वल्नरेबल टू एक्सटिंक्शन कैटेगरी में आ रहे हैं रोड किलिंग की वजह से लेपर्ड्स। ठीक है, दूसरी तरफ अगर देखें तो वल्नरेबल कौन कौन है रोड किलिंग के लिए, that means vulnerable कौन से, vulnerable to extinction due to road killing, कि रोड एक्सीडेंट की वजह से डेथ हो रही है और वो कहीं ना कहीं एक्सटिंक्ट ना हो जाए, ये डर लगा हुआ है। तो इसमें कौन कौन सी और स्पीसीज हैं रोड की वजह से, रोड एक्सीडेंट आप देख सकते हो, राइट। इसमें लाइन टेल्ड लाइन टेल्ड मकाक जो कि साउथ इंडिया में है, इसी तरीके से स्लोथ बियर ये भी साउथ इंडिया में ही है। ये ऐसे हैं जो कि रोड एक्सीडेंट्स की वजह से इनकी पॉपुलेशन डिक्लाइन कर रही है। इसके अलावा आमूर टाइगर या फिर गोवा एंटलॉप ये तिब्बत में है, यहाँ पर इनका रिस्क है। इसी तरीके से वाइल्ड याक ये भी तिब्बत, तिब्बत में है। आइबेरियन लाइनेक्स और अफ्रीकन लायंस ये भी हैं जो कि बहुत ज़्यादा मुश्किलों का सामना कर रहे हैं रोड किलिंग की वजह से, रोड एक्सीडेंट्स की वजह से। इसके अलावा नॉर्थ इंडिया में लेपर्ड, लेपर्ड का आपको पता ही है साइंटिफिक नेम क्या है, पैंथेरा पार्डुस। इसी तरीके से मैनिड मॉल, मैनिड वॉल्फ, ये भी ब्राज़ील का ही है, इसको भी बहुत ज़्यादा रिस्क का सामना करना पड़ रहा है रोड किलिंग की वजह से। आप देख लो कितना ज़्यादा डेथ रेट हो रही है इनकी। इसी तरीके से लिटिल स्पॉटेड कैट, ये भी ब्राज़ील में ही मिलती है। और इसी तरीके से एक और स्पीसी है that is brown हाइना, ये सदर्न अफ्रीकन रीजन में मिलता है, उसको भी बहुत ज़्यादा रिस्क है रोड किलिंग की वजह से। तो आपको अगर कभी ये लिखना हो कहीं भी स्पीसी से संबंधित है ना, या तो ये पूछा जा सकता है कि रिसेंटली ये स्पीसी न्यूज़ में थी, ठीक है ना, तो कौन से एरिया में थी, या फिर वल्नरेबल टू एक्सटिंक्शन, लुप्त होने के कगार पर ये लेपर्ड्स हैं, ये लुप्त होने के कगार पर हैं इंडिया में, कौन से एरिया में, तो ये नॉर्थ इंडिया आप बोल सकते हो, राइट। जस्ट, और कारण भी आपको पता होना चाहिए, रोड किलिंग, ये आप ध्यान रखें। और पॉसिबिलिटी कितनी एक्सटिंक्शन की, 83%, और टाइम कितना, 33 साल के अंदर अंदर। तो इतनी ज़्यादा ये चीज़ निकल के आ रही है। ऐसे ही मैनेड वॉल्फ रिसेंटली न्यूज़ में था, कौन से कंट्री में मिलता है या कौन से कॉन्टिनेंट में मिलता है, तो आप ब्राज़ील कंट्री बता दोगे, South America. Similarly little spotted cat का भी बता सकते हो, ब्राउन हाइना भी बता सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ें आप जरूर देखें, स्पीसीज की ज्योग्राफिकल लोकेशंस भी कई बार इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। अच्छा, इंडिया में अगर देखा जाए ना तो उत्तराखंड में जो राजाजी नेशनल पार्क है, यहाँ पर आप देख सकते हो राजाजी नेशनल पार्क और हरिद्वार कंजर्वेशन एरिया, यहाँ पर बहुत ज़्यादा रोड किलिंग के इंसिडेंट्स देखे गए हैं लेपर्ड्स के, ठीक है। और इसके अलावा आईयूसीएन जो है, International Union for Conservation of Nature, उन्होंने उसके द्वारा रिकॉग्नाइज किया हुआ है कि लगभग लगभग 10 मैमेलियन स्पीसीज ऐसी हैं जो कि रोड किलिंग की वजह से इस तरीके का थ्रेट देख रही हैं कि वो एक्सटिंक्ट हो जाएं। तो एक ये फिगर भी आप याद रखोगे। और एक ये आईयूसीएन के हिसाब से जो भी हमारे यहाँ पर वल्नरे-, वल्नरेबल तो क्या मतलब जो क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी के जो स्पीसीज है ना, उनके बारे में आप एक बार जरूर पढ़ोगे। आईयूसीएन की लिस्ट एक बार जरूर पढ़ लेना आप ढंग से, है ना। इसमें क्रिटिकली एंडेंजर्ड जरूर देख लो, और बाकी जो न्यूज़ में आ रही है ना वो तो हमें देखनी है ही, ठीक है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट देखो आर्टिकल एक्सप्लेन पेज से ही MOLNUPIRAVIR, ठीक है। ये बेसिकली आप ये कह सकते हो कि एक इन्वेस्टिगेटिंग ड्रग है, ये इन्वेस्टिगेशनल ड्रग कोविड नाइन्टीन के खिलाफ में। तो रिसर्चर्स ने अभी एक नया मेथड बनाया है, नया मेथड ईजाद कर लिया है, जिससे कि ये जो MOLNUPIRAVIR है इसको और ज़्यादा स्पीड से डेवलप किया जा सकता है। वो कैसे, देखो होता क्या है कि ये एक अपने आप में एक एंजाइम का रिसर्च अभी की गई है, जिससे कि ज़्यादा स्पीड से मैन्युफैक्चरिंग हो सके हमारी बॉडी में MOLNUPIRAVIR। ये एक तरीके की investigational oral anti antiviral content है, मतलब हमारी बॉडी में मुंह से, है ना, हम टैबलेट के फॉर्म में या फिर कोई भी ड्रॉप के फॉर्म में हम अगर हमारी बॉडी में इंटेक ले लेते हैं इसका, ठीक है, MOLNUPIRAVIR का, तो ये क्या करेगी कि जो कोरोना वायरस है जिसमें टेंडेंसी होती है खुद से खुद को रेप्लिकेट करना, कॉपी करना, तो उसमें क्या कर देगा ये MOLNUPIRAVIR जो है ना, ये एक तरीके से वायरस को पागल बनाने का काम करता है। कैसे कि वो जब भी अपने आप को कॉपी करे तो कॉपी करते टाइम पर खुद के आरएनए को इस तरीके से डेवलप कर दे कि वो म्यूटेशन हो जाए उस आरएनए का, और म्यूटेशन भी किस तरीके से कि आगे फिर वो एक बार म्यूटेट कर गया और उस पर असर पड़ गया किसका, MOLNUPIRAVIR का, तो उसके बाद में वो रिपीट ना कर सके उस रेप्लिकेशन को, ठीक है ना। मतलब कि इस ड्रग का मेन काम यही है कि कैसे भी करके कोविड के स्प्रेड को रोका जाए, मल्टीप्लिकेशन को रोका जाए, और उसी चीज़ के लिए ये MOLNUPIRAVIR बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसको इसकी जो ये इस MOLNUPIRAVIR का जो काम है, इस काम को बढ़ाने के लिए इसकी क्वांटिटी भी ज़्यादा चाहिए, तो क्वांटिटी के लिए क्या कर लिया, अब कुछ एंजाइम्स के लिए रिसर्च हो गई जो एंजाइम्स इस MOLNUPIRAVIR के प्रोडक्शन को स्पीड अप कर देंगे, ठीक है। तो ये अपने आप में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। MOLNUPIRAVIR an investigational drug against COVID nineteen. तो पूछा जा सकता है कि MOLNUPIRAVIR recently news में था, ये क्या है, तो आप ये बता सकते हैं ये चीज़। आगे चलते हैं अब। फिर देखो अगली जो Explained page की आर्टिकल है that is high court of Tamil Nadu ने क्यों अभी जो वेनियार कम्युनिटी के लिए जो रिजर्वेशन की बात की गई थी मोस्ट बैकवर्ड कम्युनिटी के नाम पे, उसको क्यों स्ट्रक डाउन कर दिया, क्यों क्वैश कर दिया। देखो इसमें मुद्दा तो है वो आपको पता पड़ ही गया। बेसिकली तमिलनाडु गवर्नमेंट के द्वारा साढ़े दस परसेंट रिजर्वेशन की बात की गई थी वेनियार कम्युनिटी के लिए इंटरनल रिजर्वेशन के बेसिस पे, मतलब जो मोस्ट बैकवर्ड कम्युनिटी के बेसिस पे, क्लासेस के बेसिस पे, एमबीसी, ओबीसी नहीं है, एमबीसी, उसके बेसिस पे रिजर्वेशन देने की बात की गई थी Vanniyar कम्युनिटी जो कि तमिलनाडु की है, ठीक है। तो ऐसे में एआईडीएम की गवर्नमेंट ने ये प्रपोजल अपनी तरफ से दिया था, अब डीएमके सरकार चल रही है तो डीएमके ने भी इसी चीज को पुश कर दिया। फिर बाद मुद्दा मुद्दा पहुंच गया कहां पर, मद्रास हाई कोर्ट में। तो मद्रास हाई कोर्ट ने ये कह दिया कि जी आपके पास में जो डेटा है जिसकी बैकिंग के बेसिस पे आप ये डिसीजन ले रहे हो वो क्वांटिफाइबल डेटा नहीं है, that that's why ये अल्ट्रा वायरस है कॉन्स्टिट्यूशन पॉइंट ऑफ व्यू से, और इसलिए फिर इसको स्ट्रक डाउन कर दिया गया मद्रास हाई कोर्ट के द्वारा, ठीक है। अब देखो अगर हम कॉम्पोजिशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, ठीक है, रिजर्वेशन की बात करें तो अभी करंट रिजर्वेशन तमिलनाडु में आप मान के चलो 69% तक है, 69% रिजर्वेशन। अब सवाल ये आ जाता है कि भाई हमारे यहाँ पर तो इंदिरा साहनी केस के बेसिस पे सुप्रीम ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यह कह रखा है कि 50% की कैपिंग लगी हुई है, पर तमिलनाडु का ये जो रिजर्वेशन वाला मुद्दा है ना, ये शेड्यूल 9 में डाल रखा है इंडियन पार्लियामेंट ने, that's why वो इतना ज़्यादा इफेक्ट में नहीं आता और उतना हाईलाइट नहीं रहता है, ठीक है। अब वैसे तो नाइन्थ शेड्यूल है, उसको जुडिशियल रिव्यू के अंडर में ला रखा है, पर उसके बावजूद भी अभी कंटिन्यू कर रहा है ये 69% रिजर्वेशन। अब इसमें क्या है, 30% रिजर्वेशन तो है, देखो इसमें क्रिश्चियन और मुस्लिम्स को इंक्लूड करते हुए अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए 20% रिजर्वेशन है वो एमबीसीज के लिए है, 18% है एससी के लिए और 1% है एसटी के लिए। अब ये जो वनियार कम्युनिटी को रिजर्वेशन दिया गया ना 10.5%, ये इस 20% का ही हिस्सा है। पर जब पता पड़ा कि एमबीसी कम्युनिटी का जो रिजर्वेशन दे रहे हो आप 10.5% तक, उस रिजर्वेशन के बेसिस पे जब चेक किया कि ये वनियार कम्युनिटी है, इसकी पॉपुलेशन कितनी है तमिलनाडु में, तो जितना रिजर्वेशन है ना उससे बहुत कम वहाँ की पॉपुलेशन है, उसके रेशियो में अगर चेक किया जाए तो इसका मतलब तो ये हो गया कि इस कम्युनिटी के जो भी स्टूडेंट्स हैं, जो भी इंडिविजुअल है, जो कि गवर्नमेंट ऑफिसेज में, गवर्नमेंट कॉलेजेस में एडमिशन लेने की बात करेंगे तो उनको बिना कंपटीशन के एडमिशन मिल जाएगा। तो बोले ये तो अल्ट्रा वायरस है, ये तो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस के बिल्कुल अगेंस्ट में जा रहा है। इसलिए फिर बाद में ये 10.5% का मोस्ट बैकवर्ड कम्युनिटी के नाम पर ये जो वेनियार कम्युनिटी को रिजर्वेशन दिया गया, इसको वहाँ के मद्रास हाई कोर्ट ने स्ट्रक डाउन कर दिया है, बोले ये कॉन्स्टिट्यूशनली अल्ट्रा वायरस है। यही चीज़ यहाँ पे बोली जा रही है। और तमिलनाडु में जो रिजर्वेशन ये मोस्ट बैकवर्ड कम्युनिटी के लिए आना शुरू हुआ था नाइनटीन फिफ्टीज़ में, ठीक है ना, जब हम रिजर्व हमारा जो इंडिपेंडेंस हमने गेन कर ली थी उसके बाद में, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है, देखो मेघालय में जो Matrilineal Inheritance सिस्टम है उसमें चेंजेस लाने से संबंधित। देखो पिछले हफ्ते की बात है, न्यूज़ भी हमने देख ली थी, अगर वो न्यूज़ आपने देख ली तो कॉन्सेप्ट आप, आपका एकदम क्लियर होगा, क्योंकि हमने अच्छे से समझने की कोशिश की थी वहीं पर, और वही चीज़ यहाँ पर एलाबोरेट की जा रही है फिर से। देखो मेघालय में आपको पता है, मैंने बताया था कि ATM machine, right, ATM machine, that means Assam, Tripura, Meghalaya, Manipur, ये चार ऐसे स्टेट्स हैं जहां पर जो ट्राइबल रीजन है उनको रेगुलेट करना, वहां का जो रूल रेगुलेशन है उनको कंडक्ट करने के लिए वहां की जो लोकल कम्युनिटी है, ट्राइब्स हैं, उनको एम्पावर किया गया है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के सिक्स शेड्यूल में। अब उस सिक्स शेड्यूल के ही बेसिस पे यहाँ पर इनको प्रोविज़न दिया गया है कि जी आप अपने जो रूल्स हैं अपने हिसाब से बना सकते हो। तो ऐसे में वहाँ पर जो मेघालय की तीन कम्युनिटीज़ है, खासी, जैंतिया, गारो, ठीक है ना, तो शिलोंग वाला जो एरिया है ना वो खासी वाले एरिया में पड़ता है, और इन्हीं तीनों के नाम पर, ठीक है, अगर वेस्ट टू ईस्ट चलोगे ना आप तो गारो, खासी, जैंतिया इस नाम से मिलेगा। तो सेंट्रल हो जाती है कौन सी, खासीज। अब इन्हीं तीनों के नाम पर वहां पर हिल्स के नाम भी हैं, ठीक है। फिलहाल हम बात कर रहे हैं खासीज की। अब देखो इस वाले एरिया में मेघालय में अभी इंट्रोडक्शन किया जा रहा है, मतलब अनाउंसमेंट किया है वहाँ पर कि जी खासी इनहेरिटेंस प्रॉपर्टी बिल 2021 है वो लाया जाएगा और उसमें टारगेट रहेगा इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन का। अब वो इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन क्यों लाया जा रहा है वो जानने से पहले हम वहाँ का जो सिस्टम है वो समझते हैं। देखो मैट्रिलिनियल सिस्टम क्या होता है पहले तो हम वो जानते हैं। देखो मेघालय में तीन ट्राइब्स है, खासी, जैंतिया, गारो, ये हमने देख लिया। मैट्रिलिनियल इनहेरिटेंस वहाँ पर चलता है, that means माता का जो क्लेन है ना, माँ का जो वंश है वो वहां पर चलता है, ना कि पिता का वंश चलता है। पहली चीज तो ये क्लियर हो जाए आपकी। दूसरी चीज, माता का अगर वंश चल रहा है that means माँ का जो सरनेम है ना वो बच्चों को मिलता है, ना कि पिता का। दूसरी चीज आपको क्लियर होगी। इसके अलावा तीसरा जो पॉइंट है वो ये कि मैट्रिलिनियल अगर लीनिएज चल रहा है तो उसमें क्या होता है, हस्बैंड जो है वो अपनी पत्नी के घर जाता है शादी होने के बाद में, ना कि पत्नी उस अपने हस्बैंड के घर आती है। तो ये चीज़ एक और क्लियर हो गई। फिर बात आ जाती है प्रॉपर्टी की। तो प्रॉपर्टी जो है वो सबसे छोटी बेटी के नाम होती है, जिसको कहा जा कहा जाता है खादू, ठीक है, खादू। तो अब आप देख सकते हो ये सिस्टम जो है वो सीधा का सीधा क्लियर क्या आ रहा है कि मैट्रिलिनियल that means माता का वंश है उसको फॉलो किया जा रहा है यहाँ पर, ठीक है। अब खादू जो है वो एक तरीके से कस्टडियन हो गई प्रॉपर्टी की, सबसे छोटी बेटी है और कस्टडियन हो गई, पर उसके साथ साथ में उसको रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी मिलती है। फॉर एग्जाम्पल बूढ़े माँ बाप हैं तो उनकी टेक केयर करने की उनकी जिम्मेदारी, अगर कोई भाई बहन शादीशुदा नहीं है तो उसकी भी ध्यान रखने की जिम्मेदारी उसकी है, या कोई डेस्टिट्यूट सिबलिंग है, मतलब कोई आप मान लो कि किसी भी वजह से परेशान है, फिजिकली डिसेबल इंडिविजुअल है, उसका कोई ब्रदर या सिस्टर, उसकी टेक केयर करने की भी जिम्मेदारी रहेगी। साथ में अगर वो खाद दू इस प्रॉपर्टी का लेन देन कहीं करना चाहे तो उसको अपने मामा से परमिशन लेनी पड़ेगी। कारण क्योंकि अपनी माँ की प्रॉपर्टी आ रही है ना, ठीक है। अब नानी, नानी से माँ और माँ के बाद में सबसे छोटी बेटी, तो उस केस में मामा मतलब अपने मैटरनल अंकल से उसको बात करनी पड़ेगी कि जी मैं इस प्रॉपर्टी का कुछ लेन देन करना चाहती हूँ। तो ऐसे में ये प्रोसीजर वहां पर चलता है क्योंकि मैट्रिलिनियल सिस्टम है, माँ की तरफ से प्रॉपर्टी आ रही है, वो चीज़ यहाँ पर आ गई, ठीक है। फिर ट्रेडिशनली सेटअप की अगर बात करें तो सीधी सी बात है, अगर मान लो किसी के आ, आ, मतलब आप कह सकते हो कि किसी कपल के, है ना, कोई बहन नहीं है, ठीक है ना, तो उस केस में वो प्रॉपर्टी जो है वो बहन, वो माता की बड़ी सिस्टर के नाम चली जाएगी, और वहाँ पर भी अगर सिस्टर नहीं है तो फिर उसकी बेटियों के नाम चली जाएगी। मतलब हर जगह पे फीमेल्स का ही वहाँ पर प्रॉपर्टी के लिए हिस्सा चलता है। पर जो इम्पोर्टेंट बात है ये कि क्या ये सिस्टम एम्पावर कर रहा है वुमेन को वहाँ पर मेघालय में? तो एक्सपर्ट्स और वहाँ के जो लोकल एक्टिविस्ट हैं उनका ये कहना है कि आप एक बार देखो कि खातूद को हमने कस्टडियन तो बना दिया, प्रॉपर्टी उसके नाम कर दी, पर वो उस प्रॉपर्टी का लेन देन ही नहीं कर पाती जब तक कि वो अपने मामा से ना डिस्कशन कर ले, तो कहाँ पर एम्पावरमेंट हो रहा है। इसके अलावा वहाँ पर जो कोई भी सिस्टम अभी चल रहा है, ठीक है, मेघालय में बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस काम कर रहे हैं, तो बोला प्रॉपर्टी उसकी खुद के नाम होने के बावजूद वो एक्शन नहीं ले सकती, तो फिर किस तरीके से वो आप कह सकते हो कि हाँ जी बहुत ज़्यादा एम्पावरमेंट हो रहा है। ठीक है, पॉलिटिक्स में वुमेन का जो रोल है वो इतना ज़्यादा हाईलाइट नहीं हो रहा है, वो भी एक अपने आप में क्वेश्चन मार्क राइज करता है। अच्छा, एक चीज़ सवाल ये आ जाता है कि मैट्रिलिनियल और आप कह सकते हो जो हम कहते हैं ना पेट्रियार्की या मैट्रियार्की, दोनों में बहुत डिफरेंस है। मैट्रिलिनियल में प्रॉपर्टी तो चलो ठीक है कि बेटी से बेटी को फिर आगे, आगे बेटी तक ट्रांसफर होती रहती है, पर सवाल ये है कि बेटी से बेटी के बीच में चली गई, पर हेड ऑफ द फैमिली कौन है? अब हेड ऑफ द फैमिली के नाम पर डिसीजन कौन ले रहा है? अब अगर डिसीजन लेने की बात आए तो फिर प्रॉपर्टी से रिलेटेड डिसीजन में भी एम्पावरमेंट होना चाहिए, पर वो नहीं हो पा रहा है। तो ऐसे में बोला है मैट्रियार्की नहीं है, हमारे मैट्रिलिनियल सिस्टम है, दोनों में डिफरेंस है। दूसरा, ये बिल में चेंजेस क्या लाए जा रहे हैं? बिल में तो देखो सिंपल सा ये है कि जो हमने पूरा सिस्टम देखा ना, इस सिस्टम में Khasi hills autonomous district council जो कि शेड्यूल सिक्स के तहत कॉन्स्टिट्यूटेड है, वो अभी equitable distribution of the property करना चाहती है। वो कैसे? देखो कि जी एक सबसे छोटी बेटी को प्रॉपर्टी मिल जाती है सारी, पर उसके भाई को या उसकी बड़ी बहनें हैं उनका कोई हक वहां पर बनता नहीं है। तो अगर भाई को या बड़ी बहन को कहीं से लोन लेना है तो वो फिर बाद में इस चीज़ का यूज़ नहीं कर पाते, तो कोलेटरल के तौर पे उनके पास में प्रॉपर्टी हो, तो इसके लिए इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन की बातचीत करेंगे। देखो इस तरीके के रिफॉर्म्स की डिमांड वहां पर ऑलरेडी की जा रही थी मेघालय में, पर ये जो K H A D C that means Khasi Hills Autonomous District Council ने वहां पर जो ऑलरेडी मूवमेंट चल रहे थे उनके साथ में कंसल्ट किया नहीं, और अब ये अगर बिल यहां पर आ भी जाता है Khasi Hills Autonomous District Council के द्वारा, तो इस बिल को पारित करवाने की जो जरूरत है वो रहेगी स्टेट लेजिस्लेचर से, क्योंकि शेड्यूल सिक्स का पैराग्राफ ट्वेल्व ए क्या कहता है कि अगर कोई भी लॉ, कोई भी बिल एक्ट में अगर बनेगा तो उसको स्टेट लेजिस्लेचर से तो पारित करवाना पड़ेगा कि हाँ ये बात ठीक है कि उसकी शुरुआत कहाँ से होगी, जो ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल स्टैब्लिश कर रखी है वो। तो ऐसे में स्टेट लेजिस्लेचर से अब ये बिल पारित होगा तब जाकर के बात बनेगी। अब सवाल ये है कि क्या वाकई में इस कैंपेन को रिसीव किया जा रहा है अच्छे से, तो क्वेश्चन राइज हो रहे हैं कि पास हो ये बिल थोड़ा सा डाउट में है, क्योंकि जो दूसरे एक्टिविस्ट है ना उनसे प्रॉपर कंसल्टेशन में नहीं कंसल्टेशन नहीं किया गया है। अब बाकी देखो टाइम बताएगा आगे क्या होता है। फिलहाल जो सिचुएशन है वो आपको समझ में आ गई होगी कि क्या सिस्टम चलता है नॉर्थ ईस्ट में, पर्टिकुलरली मेघालय में। ओके, आगे चलते हैं।
फिर देखो आगे न्यूज़ तो ये है कि अब धीरे धीरे पेंडेमिक डाउन हो रहा है, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ बढ़ रही हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन है वो फिर से राइज हो रहा है। और अगर 2019 के कंपैरिजन में देखा जाए ना तो लगभग 4.9% जो है वो राइज हो रहा है कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन India में। ठीक है, ग्लोबल कार्बन प्रोजेक्ट के बेसिस पे अगर देखें, जो कि एक इंटरनेशनल रिसर्च ग्रुप है, उन्होंने अपना लेटेस्ट ट्रेंड अपनी तरफ से रिलीज़ किया है और ये बताया है कि ओवरऑल अगर देखें तो 4.9% जो है पिछले साल के कंपैरिजन, ओवरऑल तो 4.9% रिलीज कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होगा। और प्री पेंडेमिक पीरियड मतलब 2019 के कंपैरिजन में देखेंगे तो भी वहाँ पर ज़्यादा आपको इंक्रीज होता हुआ दिख रहा है एमिशन, क्योंकि इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ पिछले साल इतनी थी नहीं और अब इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। पिछले साल की अगर देखें तो कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन में एब्सोल्यूट रिडक्शन, that means कि टोटल जितना एमिशन हुआ करता था 2019 में, उसके कंपैरिजन में 2020 में कितना एमिशन हुआ, 1.9 बिलियन टन्स लेसर। ठीक है, इसके आगे वन सेकेंड, India की अगर पर्टिकुलर बात की जाए तो India के India में पिछले साल के कंपैरिजन में इस साल 2021 वाले साल में लगभग 12.6% ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन होगा। और 2019 के कंपैरिजन में अगर देखा जाए 2021 में, जो कि प्री पेंडेमिक पीरियड था, तो यहाँ पर 4.4% ज़्यादा एमिशन होता हुआ दिखाई दे रहा है। देखो करंट जो ट्रेंड है अगर इसी तरीके से चलता रहा ना तो मुश्किलें तो कम नहीं है। ठीक है, जैसे कि आईपीसीसी ने बोला था कि 1.5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है वो तो यूँ मान चलो मान के चलो आने वाले 11 सालों के अंदर अंदर हो जाएगा और आने वाले 32 सालों के अंदर 2 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर राइज हो जाएगा जिस तरीके से हम अभी चल रहे हैं। तो ये चीज़ें भी बड़ी इंपॉर्टेंट थी, आईपीसीसी ने ये बात कही है अपनी लेटेस्ट रिपोर्ट में। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। फिर देखो एक न्यूज़ है यहाँ पर, नेपाल में एक पाँच दिन का फेस्टिवल सेलिब्रेट होता है, that is Tihar festival. ठीक है ना, इसमें क्या होता है कि अपने जो बेस्ट फ्रेंड हैं मेन के, उनको ऑनर किया जाता है और उसमें पर्टिकुलरली फोकस करें तो डॉग्स को, उनको माला पहनाई जाती है, उनको तिलक किया जाता है, मिठाई मिलती है, मीट मिलता है इनको खाने के लिए। तो इस इवन स्ट्रे डॉग्स अपने पेट्स हैं उनको तो ये करते ही हैं, बाकी स्ट्रे डॉग्स को भी अच्छा खासा ये खाने को मिलता है और उनकी कहता है ना कि हाँ बहुत मेहमान नवाजी होती है ये। तो तिहार फेस्टिवल ये आप ध्यान रखोगे। इसके अलावा नेपाल ने India के साथ में अपनी तरफ से एक अप्रूवल दिया है कि जी हमारे पास में जो सरप्लस में इलेक्ट्रिसिटी अवेलेबल होगी वो India के साथ हम एक्सचेंज, India के एक्सचेंज मार्केट में हम लॉन्च कर देंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि परमिशन जैसे ही जल्दी मिलेगी तो लगभग यहाँ पर एक तो देखो अपर तामाकोशी पावर प्लांट जहाँ से इलेक्ट्रिसिटी चार सौ छप्पन मेगावाट प्रोड्यूस होती है। ऐसे ही मार्शियांगड़ी, ठीक है, ये भी पावर प्लांट वहीं पर है। अपर बोतो बोतेकोशी, ये एरियाज हैं, ये नाम आप जरूर देखोगे, ये पावर जनरेशन सेंटर्स हैं नेपाल में, और यहाँ से जो है इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करने की बात की जाएगी इंडिया को। मेनली आप कह सकते हो इंडियन एनर्जी एक्सचेंज में ये लॉन्च करेंगे अपनी तरफ से इलेक्ट्रिसिटी पार्टिसिपेशन को, कि भाई देखो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी अच्छी खासी प्रोड्यूस होती है नेपाल में, क्योंकि यहाँ पर रिवर्स हैं, स्टीप स्लोप है, तो पानी अगर ऊंचाई से गिरता है तो टरबाइन रोटेट करके हम यूज़ कर ही सकते हैं, बस वही चीज़ है, ठीक है। तो इंडियन एनर्जी एक्सचेंज में रिसेंटली किस कंट्री ने अपनी इलेक्ट्रिसिटी को लॉन्च किया है, है ना, तो वो आंसर हो जाएगा नेपाल। तो ऐसे में नेपाल इलेक्ट्रिसिटी अथॉरिटी है ना, वो यहाँ पर ये काम करने वाली है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बन सकता है हमारे लिए। आगे चलते हैं। अब एक आपके लिए टास्क है यूनिसेफ के बारे में पढ़ने के लिए। बाकी न्यूज़ तो सीधी सी है कि अफगानिस्तान में टीचर्स को सपोर्ट देने के लिए यूनिसेफ सीधा काम करेगा तालिबान अथॉरिटीज़ को बाईपास करते हुए। इसके लिए एक नेटवर्क वहाँ पे प्रॉपरली तैयार किया जा रहा है, ठीक है। तो अफगानिस्तान में चीफ ऑफ एजुकेशन यूनिसेफ की तरफ से जेनेट वोगेलार, ये इस चीज़ को लीड कर रहे हैं, ठीक है ना। तो ये यूनिसेफ के बारे में आप एक बार ज़रूर पढ़ोगे, बहुत इंपॉर्टेंट एंटिटी है। आगे चलते हैं। फिर देखो इकोनॉमी पेज पे है one sun one world one grid to connect facilities for a green future. अब इसमें हर्डल्स क्या क्या हैं वो जानते हैं। देखो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और UK prime minister Boris Johnson ने एक ग्रीड ग्रीन इनिशिएटिव लॉन्च किया है, जिसको हम बोल सकते हैं, जिसका नाम है one sun one world one grid, O S O W O G project, जो कि कॉप 26 में लॉन्च हुआ। इसमें क्या है कि एनर्जी ग्रिड्स को हम कनेक्ट करेंगे अक्रॉस द बॉर्डर्स, मतलब कंट्री चाहे कोई भी हो उन सबके बीच में एक इंटीग्रेटेड मैनर में रिन्यूएबल एनर्जी प्लांट्स को कनेक्ट करेंगे, जिससे कि फास्टर ट्रांजिशन हो सके। इसका तरीका सिंपल सा क्या है, मेन टारगेट कि जी देखो हम रिन्यूएबल एनर्जी से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करना चाहते हैं, पर रात को जो इलेक्ट्रिसिटी की रिक्वायरमेंट है कहीं पर वो पूरी की जा सकती है उन कंट्री से जहां पर रात एक जगह पर दिन है और दूसरी जगह पर रात है, तो दिन वाली जगह से आप इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई दे सकते हो रात वाली जगह पर। ये अपने आप में प्रपोजल पहले भी दे दिया था 2018 में, जब इंटरनेशनल सोलर सोलर अलायंस के एक लीडिंग प्लेयर के तौर पे इंडिया जब अपनी स्टेटमेंट स्पीच दे रहा था, तो उस टाइम पे ये बोला गया था। पर इसमें सवाल क्या है कि ये बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली अपने आप में एक मुद्दा है, इसमें टाइम लगेगा, पैसा भी बहुत ज़्यादा लगेगा, ठीक है ना। जैसे कि यहाँ पर वही चीज़ मैं बता चुका हूँ कि अगर मान लो इंडिया में सन सनसेट हो जाए, है ना, तो उसके बाद में कहाँ पर सोलर एनर्जी, तो उस केस में क्या किया जा सकता है, बोलो उधर आप वेस्ट की तरफ जाओगे तो पाकिस्तान, पाकिस्तान से आगे चले जाओ ईरान या फिर वेस्ट एशिया में बात कर लो या फिर आगे यूरोप में, तो बोला वहाँ से सप्लाई दे दी जाए इंडिया के लिए, और इंडिया में जब दिन हो उधर रात हो तो इंडिया से उनको सप्लाई दे दी जाए। तो इसके लिए देखो सोलर कैपेसिटी इंस्टॉल करना, ठीक है, पर यह अपने आप में बहुत ज़्यादा कॉस्टली अफेयर है, बहुत ज़्यादा पैसे इसमें इन्वेस्ट करने पड़ेंगे क्योंकि डिस्टेंसेस बहुत ज़्यादा है। तो लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसमिशन लॉसेस कितने हो जाएंगे, इन्वेस्टमेंट कितना होगा। तो देखो बातचीत तो हो रही है, बाकी लगता नहीं है। पर हाँ एक चीज़ है कि South Asian countries for example India, Bhutan, Bangladesh या फिर South East Asian country for example Myanmar और नेपाल, इनके बीच में भी अगर कैपेसिटी शेयरिंग का एक मॉडल तैयार हो सकता है तो उसके बारे में आगे बढ़ा जाना पॉसिबल है, यही चीज़ बताई जा रही है। बाकी इसके आगे स्पोर्ट्स पेज पे एक न्यूज़ है, यॉर्कशायर क्रिकेट क्लब वो अभी फ़िलहाल हाईलाइट है क्योंकि रेसिज्म को लेकर के वहाँ पर कमेंट हुए। बेसिकली पाकिस्तान ओरिजिन के एक स्पिन बॉलर हैं जो कि Yorkshire cricket county cricket club की तरफ से खेलते हैं, ठीक है, तो उनको लेकर के उनके खिलाफ मतलब कमेंट उल्टे सीधे कर दिए गए थे अजीम रफ़ीक के द्वारा, रफ़ीक पे, ये हैं पाकिस्तान ओरिजिन के। तो इस चीज़ को लेकर के फिर से ये हाईलाइट में आ चुकी है इंग्लिश क्रिकेट काउंटी। <coughs> सॉरी, तो इस डिस्कशन में जो भी कंटेंट था वो हमने देख लिया है। Thank you very much.